हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं चैनल AMEEN INFO। दोस्तों S O L B A program second and fourth semester के जो असाइनमेंट हुए थे उसका रिज़ल्ट डिक्लेयर कर दिया गया है। रिज़ल्ट चेक करने के लिए आपको एस ओ एल की वेबसाइट पर आना है और सबसे नीचे जो आपका ए बी ई वाला लिंक है, यहाँ पर रिज़ल्ट लिंक पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद कॉलेज नेम में आपको school of open learning choose करना है। यहाँ पर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे, यहाँ पर आप देख सकते हो स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग का ऑप्शन है। ये जो नीचे open learning south, female, male, ये सब मत चूज़ करेगा। सिंपल आपको जहाँ पे सिर्फ स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग लिखा हुआ है ये चूज़ करना है। अपना एग्जामिनेशन रोल नंबर डालना है यहाँ पे, याद रखिए examination roll number, not S O L roll number. और फिर डेट ऑफ बर्थ और एक कैप्चा कोड के थ्रू प्रिंट स्कोर कार्ड पे क्लिक करना है। तो मैं आपको रिजल्ट दिखा देता हूँ सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर का, ताकि आपको भरोसा हो जाए। फोर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट है बीए प्रोग्राम के स्टूडेंट का। यहाँ पे सब्जेक्ट आप अपने तसल्ली के लिए देख सकते हो, अंडरस्टैंडिंग ह्यूमन लर्निंग, ठीक है, इंट्रोडक्शन टू इंटरनेशनल रिलेशन जो कि बीए प्रोग्राम में फोर्थ सेमेस्टर में था, कॉम्पिटेटिव गवर्नमेंट जो कि थर्ड सेमेस्टर में था, ठीक है। अब देखिए फोर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट है। अब देखिए रिजल्ट के आगे आपके सिर्फ सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर के आगे पास लिखा होगा, बाकी सेमेस्टर के आगे पास नहीं लिखा होता है। अगर आपकी किसी सब्जेक्ट में फेल हो तो यहाँ पर ई आर लिखा होता है। अब ये फोर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट है, तो फर्स्ट ईयर की जो परसेंटेज होगी बच्चे की, वो फर्स्ट ईयर की C G P A seven point zero five को नाइन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेगा तब निकलेगी। फिर सेकंड ईयर की परसेंटेज, जो सेकंड ईयर की सी जी पी ए है वो सिक्स पॉइंट नाइन फाइव को मल्टीप्लाई करेगा नाइन पॉइंट फाइव से तब निकलेगी, ठीक है। सी जी पी ए जो होती है ईयर वाइज होती है, तो इसलिए परसेंटेज भी ईयर वाइज निकलती है। तो ये फोर्थ सेमेस्टर का रिजल्ट बी ए प्रोग्राम का था। अब आप सेकंड सेमेस्टर का भी देख लीजिए, सेमेस्टर का रिजल्ट है। अब देखिए सेकंड सेमेस्टर में यहाँ पर आप देख लीजिए, चाहे ये आपका जो इंग्लिश डिसिप्लिन इस बच्चे के पास सब्जेक्ट था और एजुकेशन डिसिप्लिन इस बच्चे के पास सब्जेक्ट था, ठीक है। और ए सी सी में इसके पास जो था हिंदी था और एम आई एल में हिंदी था। और यहाँ पे सेकंड ईयर के इस बच्चे के मार्क्स देख लीजिए आप, और इसका मतलब ये सेकंड सेमेस्टर का रिजल्ट है, सॉरी, तो फर्स्ट ईयर की परसेंटेज आएगी 6.45 को 9.5 से मल्टीप्लाई करने के बाद। तो अब आपका बीए प्रोग्राम का रिजल्ट दोस्तों आ चुका है। अब बहुत ही जल्द थर्ड और फिफ्थ सेमेस्टर के एडमिशन शुरू होंगे, मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट वीक से स्टार्ट हो जाएंगे। तो फर्दर अपडेट के लिए आप जुड़े रहिए इस चैनल से। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, इतना आपने पेशेंस रखे, वेट करा, उसके लिए आपके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you.